आज मैं आपको यतिवाणी कार्यक्रम के अंदर कुछ अजीब घटनाओं के अंदर घटनाओं के बारे में जानकारी दूंगा जो कई परिवारों के साथ में घटती है, घटी है और उन लोगों ने मेरे से संपर्क किया और मेरे को यह सब घटनाएं बताई और यह सब मैंने विचार किया और किया तो मैंने सोचा कि आप सबके साथ भी मैं ऐसी कुछ घटनाओं का चर्चा करूं जो लोगों ने मेरे को मिलने के बाद में बताया कि उनके खुद के घर में क्या-क्या ऐसा अजीब होता है। तो मैं आज वो सब चीज़ें आपके सामने भी रख रहा हूँ। मैं केवल दस बातें या दस ऐसी बातों के बारे में जिक्र करूँगा जो कि ज़्यादातर परिवारों में घटती है। ऐसे मेरे पास में बहुत से लोग आते हैं जो अजीब अजीब घटनाओं के बारे में जिक्र करते हैं। तो आज दस जो मुख्य है, ज़्यादातर लोगों की समस्या होती है, उस विषय पर मैं बता रहा हूँ। बाकी कभी समय निकाल कर और जो अजीब घटनाएं किस प्रकार से घट सकती है या घटित होती है या घटती है लोगों के साथ में, उस विषय पर भी मैं जानकारी दूंगा। आज मैं आपको यतिवाणी कार्यक्रम में कुछ ऐसी बातों का जिक्र करूंगा जिसको मेरे पास आने वाले मेरे अलग-अलग भगत लोगों ने कही है या उनसे मैंने यह सुना है। अगर उनकी माने तो उनके घर में कोई अदृश्य शक्ति है जो उनको कभी-कभी किसी खास मौके पर परेशान करती है या फिर उनको अवसर पर कोई सहायता प्रदान भी करती है। और कोई-कोई तो ऐसी ऐसी बातें बताते हैं कि उनके घर में सब कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। जब भी घर में कोई अकेला होता है तो उनको ऐसे लगता है जैसे उनके पीछे कोई है, या कभी-कभी अचानक ऐसा महसूस होता है कि कोई उनके पास से इधर से उधर गया है, या फिर कभी-कभी अचानक कोई छांव जैसी दिखने को दिखे, ऐसा आभास भी लोगों को होता है। तो यह सब चीज़ों के बारे में मैं आज आपको बात करूंगा। आप मेरा यह वीडियो बहुत पूरा ध्यान से देखें और अगर आपको पसंद आता है तो आप इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो जानकारी वाला पोस्ट होता है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसको देख सकें। अब देखते हैं कि दस ऐसे क्या चीज़ें हैं या वो जो बातें हैं जो लोगों के साथ में प्राय प्राय घटना घटित घरों में होती है और वो अलग-अलग जगहों पर लोगों को जाकर बताते हैं, मिलते हैं, करते हैं। कुछ लोगों ने मेरे को भी यहाँ आकर ऐसी घटनाओं के बारे में जानकारी दी है पिछले काफ़ी सालों से। तो मैंने उन सब चीज़ों को देखा है, समझा है, नोट किया है और आज मैं आपके सामने उन सब बातों को चर्चा कर रहा हूँ।
आप समझ गए होंगे कि यह सब चीज़ें अगर किसी के साथ भी होती है तो घर में कितना टेंशन हो रहता होगा या घर वाले कितना टेंशन में रहते होंगे, क्योंकि यह सब बातें ऐसी है जो महसूस होती है लेकिन सामने स्पष्ट नहीं होती है। आज मैं आपको दस बातें बताऊंगा। तो उन दस बातों में सबसे पहली जो बात है वह है घर के गार्डन से साल में, घर के गार्डन में साल में एक या दो बार किसी खास रात को सभी पेड़ और पौधों से फूलों का टूटा हुआ ज़मीन पर बिखरा हुआ मिलना और बहुत ज़्यादा संख्या में फूलों की पंखुड़ियाँ जैसे किसी ने हाथों से तोड़कर बिखेरी हो, ऐसा बिखरा हुआ रहता है। यह समस्या भी मेरे को किसी ने समझाई है, बताई है और उसके बारे में कोई फोटोग्राफ भी दिखाए, वीडियो भी बताई। दूसरा है, घर के अलग अलग जगह पर जैसे किसी अलमारी खोलने पर आभास होता है कि पीछे से कोई झांक रहा है। ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठे रहने पर लगता है कि पीछे किसी के चलने का एहसास होता है। तीसरा देखते हैं, घर के घर में घर में अंदर टेबल पर या अलमारी में रखे कपड़े अपने आप आग लग जाती है उसमें, या कभी-कभी सही करीने से रखे हुए कपड़े या किताबें या बर्तन आदि अपने आप नीचे गिरकर बिखर जाते हैं, टूट फूट हो जाती है। चौथा देखते हैं, बाहर से आदमी और औरत या बहुत अच्छे, जब घर में कोई रहता है तो बाहर से आदमी और औरत या बच्चे जो उस घर के रहने वाले होते हैं बहुत अच्छे मूड में घर में आते हैं, लेकिन घर में आते ही उन सब का जो मिजाज है, दिमाग है, इतना गर्म हो जाता है कि वह आपस में थोड़ी सी बात बात में बोलचाल और झगड़ा शुरू हो जाता है उनके बीच में, या एक दूसरे का बोला हुआ भी एक दूसरे से सहन नहीं होता है। घर के अंदर ऐसी स्थितियां रहती है। पांचवा किसी ने जो बताया वह रात को सोते समय बेडरूम की खिड़की के बाहर किसी के होने का आभास होता है या कभी-कभी कोई साया जैसा भी दिखाई देता है। यह भी कई लोगों की समस्या होती है कि रात को जब सोते हैं तो उनको बाहर खिड़की में या ऐसा कुछ दिखाई देता है या ऐसा आभास उनको होता है कि कोई उनकी खिड़की के अंदर झांक रहा है। छठा पॉइंट देखते हैं कि हमेशा ऐसा लगा लगता रहता है कि हमारे पड़ोसी या रिश्तेदार या फिर परिचित आदि हमसे जलते हैं और हमारे घर पर कुछ न कुछ करवा दिया है, कोई मैली विद्या करवा दी है, किसी ने बांध दिया है, जिसके चलते हम लोग बहुत बुरी दशा में आ गए हैं। कोई काम हमारा बनता नहीं है, पैसा कमाते खूब है लेकिन बचत नहीं होती, उल्टा कर्जा बढ़ जाता है और भी अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना हमें घर में करना पड़ता है। घर से बीमारी भी जाती नहीं है और दवाइयों में खर्चा होता है। सातवां मैं आपको बताता हूँ, स्वप्न में हमें आकर कोई डराता है। एक कई लोगों ने मेरे को बताया, आते हैं कई बार तो कईयों की ये समस्या होती है। वो कहते हैं कि सपने में कोई आके हमको डराता है, लेकिन अगर घर से बाहर कहीं और जाकर सोते हैं तो ऐसा कभी नहीं होता है। या फिर हमारे पूर्वज जिनकी मृत्यु हो चुकी है वो हमें दिखते हैं और बुरा भला कहते हैं या कुछ ऐसा करते हैं जो हमारे लिए अच्छा नहीं होता है या शुभ नहीं होता है। और कभी-कभी ऐसा महसूस होता है कि कोई बुरी आत्मा हमारे घर में प्रवेश कर चुकी है और विभिन्न तरीक़ों से हमें परेशान कर रही है। जैसे कि कोई पितर देवता होता है, कोई पितर और होता है, कोई या फिर कोई भूत प्रेत या भटकती आत्मा भी होती है। ऐसा उनका मानना है, जिन्होंने ये सब बातें आके मेरे को कभी-कभी बताते हैं लोग। अब आठवां देखते हैं, नींद में सोते या फिर आ, कभी हम अपने ही धुन में बैठे रहते हैं, करते हैं, तो अचानक हमारे नाम से किसी ने आवाज़ देकर बुलाया हो ऐसा लगता है और अचानक से नींद खुल जाती है और देखते हैं तो वहाँ कोई दूसरा नहीं होता है या कोई मिलता नहीं। इसके अलावा भी कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जब नींद में सोए रहते हैं तो अचानक हमारे शरीर में कोई एक झटका करंट जैसा लगता है और हमारी आंख अचानक ही खुल भी जाती है। तो यह इस प्रकार की बातें लोग मेरे को आके बताते हैं। नौवां अब देखते हैं कि विशेषकर रसोई में काम करते समय, स्नान घर की तरफ जाते समय या स्नान घर में स्नान करते समय या फिर अलमारी खोलते समय या फिर अलमारी के आसपास या फिर गार्डन में या फिर आगे जो खुला कई बार बिना गार्डन के भी खुला वो होता है पोर्च, तो वहाँ भी कोई ना कोई ऐसा अनुभव होता है कि वहाँ कोई ना कोई है, हमें कभी छाया के रूप में दिखता है या फिर कभी ऐसा ही आभास होता है। हवा नहीं चल रही होती है लेकिन वहाँ से फिर भी कुछ पत्ते उड़ते हैं या उनके जैसे ऊपर पाँव रखते हैं सूखे पत्ते पर चलने से वो टूटते हैं, इस प्रकार के अनुभव उनको होते हैं, ऐसा कई लोगों ने भी बताया। अब दसवां और आखिरी बार देखते हैं कि क्या है।
घर के अंदर जब सोते हैं तो आधी रात को किसी के पायल की आवाज़ ऐसे आती है जैसे कोई चल रहा हो, या फिर कभी-कभी ऐसी आवाज़ आती है जैसे कोई सीढ़ियों से ऊपर चढ़ रहा है या फिर बार-बार चढ़कर उतर रहा है। ऐसा ही आभास जब हम ड्राइंग रूम में बैठे रहते हैं या फिर सोते हैं तो आवाज़ें आती है, जैसे कोई इधर से उधर निकला हो या फिर इधर उधर कोई घूम रहा हो, ऐसा आभास वहाँ पर कई लोगों को अपने घर में होता है। अब यह सब सुनने में बहुत अजीब लगता है और सुनकर भरोसा भी नहीं होता है कि क्या कभी ऐसा होता है क्या। लेकिन जब एक ही तरह की बातें अलग-अलग शहरों से आए लोग कहे या अपने साथ दिखाने के लिए कोई फ़ोटो या वीडियो भी लाए और दिखाए तो देखकर बहुत अजीब लगता है कि ये सब अपने आप कैसे हो सकता है। लेकिन आपको यह जानकर और भी ताजुब हो सकता है कि मैंने भी ऐसे लोगों के आग्रह पर उनके घर पर विशेष विजिट किया है और समस्याओं को समझने और सुलझाने की कोशिश में मैंने कई उपाय, तरीके और निवारण आदि बताए और इससे उनको लाभ मिलता है। जब ये किसी के घर में ऐसी घटनाएँ होती है तो मैंने जितने अभी तक लोगों के घर पे विजिट किया, उन चीज़ों को देखा, समझा, मैं उनके वहाँ पर घर में भी जाके कम से कम एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, हफ्ता भर रुका हूँ। कई चीज़ों को देखा, महसूस किया, उनका जो अनुभव है वो बांटा, मैंने अपना अनुभव जो है वो भी वहाँ देखा। तो कुल मिलाकर यह निर्णय निकलता है कि कहीं-कहीं पोजेटिव एनर्जी की जगह नेगेटिव एनर्जी अधिक प्रभावी होने के कारण ऐसा होता है। और ये नेगेटिव एनर्जी क्या है, कहाँ से अधिक नेगेटिव एनर्जी आ रही है, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है, यह सब जानने के बाद वहाँ पोजेटिव एनर्जी को कैसे बढ़ाया जा सकता है, तो वह तरीका अपनाकर पोजेटिव एनर्जी को अगर बढ़ा दिया जाता है तो अपने आप वातावरण शांत हो जाता है और शांति भी वापस बहाल हो जाती है। हमारे जीवन में ग्रह नक्षत्र, वास्तु आदि का पूर्ण रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्व और प्रभाव रहता है। हमारे जीवन में ग्रह नक्षत्र, वास्तु आदि का बहुत बड़ा प्रभाव और महत्व रहता है। इन सबको बहुत विस्तृत रूप से पूर्ण समझकर बाद में अगर कोई सलाह दी जाती है और किया जाता है तो ऐसी स्थितियों से मुक्ति पाई जा सकती है।
हमेशा हम ऐसी स्थितियों को जिसको हम ना समझी में कुछ कुछ आ, कुछ का कुछ समझ बैठते हैं, लेकिन ऐसी कोई चीज़ नहीं जो सुधारी ना जा सके। और कई लोगों के जो दावे होते हैं इस प्रकार के, वह प्राय निर्मूल ही साबित होते हैं या फिर उनका जो होता है वहम होता है और जो कहीं पर सही भी होता है और वहाँ पर अगर नेगेटिव एनर्जी को समाप्त कर दिया जाए या पोजेटिव एनर्जी को वहाँ बढ़ा दिया जाए तो भी यह सब चीज़ें शांत हो जाती है। इससे किसी को भयभीत होने की ज़रूरत नहीं, किसी अंधविश्वास में पड़ने की ज़रूरत नहीं। कुल मिलाकर हर समस्या का समाधान होता है। किसी समझदार आदमी से अगर आपके साथ में ऐसा हो रहा है, कभी आपको महसूस हुआ है, तो आप किसी से सलाह मशवरा करके इस समस्या से मुक्ति भी पा सकते हैं। आज के यतिवाणी में जो मैंने बताया है वह लोगों के लोगों द्वारा मेरे को आकर कई बार संपर्क करने पर यह बताया जाता है, उन बातों को मैंने आज संकलित करके आपके सामने प्रस्तुत किया है ताकि आप ऐसी किसी चीज़ में आंख बंद कर भरोसा ना करें, अंधविश्वास में ना पड़ें और ना ही कहीं पर ऐसी किसी और ज़्यादा बुरी स्थिति में फंस जाएं किसी के कहने से या किसी के करने से, तो उन सब से बचाव रहे आपका, यह मैंने प्रयास करने का कोशिश किया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें और आगे इसको दूसरे लोगों में भी शेयर करें, परिवार में और आपके मित्र मंडली में, ताकि अगर कोई इस प्रकार की समस्या से ग्रसित है तो वह अपने आप को इस समस्या से मुक्त करवाने में करवा सकता है आपके सहयोग से।